हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
अस्सलाम वालेकुम, welcome to Paisa Bolta Hai with Anjum Ibrahim. Pakistan का करंट है वो वाइडन हो गया है और इसकी मेन वजह यह है कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट का जो गैप है वो बढ़ता चला जा रहा है। हमारी जो रेमिटेंसेस हैं वो भी इतनी तेज़ी से बढ़ नहीं, थोड़ी सी बढ़ी हैं इन रिसेंट ईयर्स, बट यही माना जाता है कि because of the recession in Middle East countries ये ज़्यादा नहीं बढ़ेंगी। और फाइनली हमारी जो रिलायंस है एक्सटर्नल बोरोइंग में वो बढ़ती जा रही है। तीनों जो जो बड़े डिस्टर्बिंग ट्रेंड्स हैं ये शुरू हुए थे इसहाक डार साहब जब फाइनेंस मिनिस्टर थे, फुली कंट्रोल थे। अब ये हाल है कि जब उनको गए हुए उन्होंने तीन महीने की छुट्टी मांगी है और उनको ग्रांट भी हो गई है, मगर कोई चेंज, कोई मुस्बत चेंज उनकी पॉलिसी में नज़र नहीं आ। ये लग रहा है कि वही पॉलिसीज़ कंटिन्यू कर रही हैं। इसको हम डिस्कस करेंगे आज। हमने बिजनेस रिकॉर्डर की टीम जो है, जो जिनकी बीट्स हैं ये, उनको मेरे साथ ताहिर अमीन साहब बैठे हैं, इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीजन करते हैं। लुक्स एट एक्सटर्नल बोरोइंग की कितनी हुई from from bond issuance, sukuk issuance और फ्रॉम कमर्शियल बोरोइंग। और साथ उनके सुहेल सरफराज साहब हैं, बहुत सीनियर रिपोर्टर हैं बिजनेस रिकॉर्डर के और ये करते हैं Federal Board of Revenue related matters को डील करते हैं। और हमारे साथ ज़हीर अब्बासी साहब हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से जो उनकी बीट है। I start with Tahir Amin साहब। बताइएगा सर कि ये जो रिलायंस बोरोइंग है ये कितनी हद तक बढ़ी है during just the period after Dar साहब लेफ्ट?
इस साल के लिए हुकूमत ने एक बिलियन डॉलर के कमर्शियल लोन बजट किए थे, लेकिन अभी तक point zero two two billion dollar अभी कमर्शियल लोन ले चुके हैं, यानी जो लिमिट था पूरे साल के लिए वो अभी से ही ख़त्म कर चुके हैं।
ले चुके हैं। ले लिया
इसके अलावा गवर्नमेंट ने यूरो बॉन्ड और सुकूक बॉन्ड वन बिलियन डॉलर के बजट किए थे, लेकिन नवंबर के महीने में वो two point five billion dollar के सुकूक और यूरो बॉन्ड इशू कर चुके हैं। तो इस तरह ये ये लिमिट भी जो है ये भी क्रॉस कर चुके हैं, जो पूरे साल वन पॉइंट फाइव बिलियन भी ये एक्स्ट्रा हो गया ये।
वो बिलियन की तो सुकुक बॉन्ड वगैरह, So unless they unless they can raise their revenue, uh, there is going to be an issue.
ji.
Sohail साहब, ये क्या हालत है?
जी देखिए, जो है रेवेन्यू में बेहतरी तो ज़रूर आई है, लेकिन ये बेहतरी इस वजह से नहीं है कि कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है या बहुत बिजनेसेस खुले हैं।
हम्म।
ये बेसिकली जो टैक्स रेट्स हैं वो पिछले कुछ सालों में इतने ज़्यादा बढ़ा दिए गए हैं वजह से रेवेन्यू बेहतर हो रहा है।
और वो टैक्स जो रेट्स बढ़ाए हैं वो एग्जिस्टिंग टैक्स बेस पे ही बढ़ाए होंगे ना?
वो एग्जैक्टली, वो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स पे सेल्स टैक्स का रेट एक फ़ीसद बढ़ा दिया गया, रेगुलेटरी ड्यूटीज़ लगा दी गई, एक फ़ीसद इंपोर्ट पे तमाम इंपोर्ट्स के ऊपर कस्टम ड्यूटी लगा दी गई और with holding taxes banking transaction से लेके आप किसी ट्रांजैक्शन का आप नाम लें उसके ऊपर विद होल्डिंग टैक्स लग गया है।
हम्म।
तो ये एक बुनियादी तौर पे क्लियरली नज़र आ रहा है कि कोई फंडामेंटल बेसिक फ्लॉ है टैक्स पॉलिसी में को रिमूव करने की ज़रूरत है, जो बजाय इसके कि आप जो है वो हैवी टैक्सेस हर साल बढ़ा के और बीच में मिनी बजट्स ला के जो है वो रेवेन्यू पूरा करें, आप जो है वो टैक्स बेस को वाइडन करें और उस फ्लॉ से रिमूव करें।
अब अब्बासी साहब आपसे मैं पूछूंगी कि इन्होंने तो ताहिर साहब ने तो बता दिया हमें कि फ़ॉरेन सुकूक और कमर्शियल बोरोइंग बहुत बढ़ गई है, तो what about domestic borrowing, borrowing from the domestic banking sector जो करते हैं ये?
आ, ये गवर्नमेंट जब से आई थी का फॉरेन बारोइंग पे बहुत ज़्यादा रिलायंस था और उनका मौक़िफ़ यही होता था कि हम बाहर से ले रहे हैं क्योंकि इंटरेस्ट रेट लो है और हम इससे डोमेस्टिक बारोइंग जो है उसको रिटायर करेंगे।
हम्म। सही। हम्म।
लेकिन अगर हम फिगर्स देखें जो हमारे पास अवेलेबल हैं उसमें ये फनाम बेस ब्रॉडन करना चाह रहे थे वो नहीं कर सके और सिर्फ बाहर से और डोमेस्टिक बैंकिंग से सारा लोन लेके अपने अखराजात मीट करते रहे।
What about expenditure? आपकी तो नज़र एक्सपेंडिचर पे भी होती है, तो करंट एक्सपेंडिचर और डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर का क्या इनका वो है?
करंट एक्सपेंडिचर और डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर मैंने अगर ये इनके चार साल हुकूमत के दौरान देखें तो किसी एक साल में भी ये नहीं है कि इन्होंने करंट एक्सपेंडिचर जो टारगेट रखा हुआ है उसको मीट किया हुआ है, वो उससे इन ज़्यादा ही करते रहे और वो या तो वो डोमेस्टिक और एक्सटर्नल बारोइंग से वो जो ज़्यादती थी पूरा करते थे, या फिर उनका ये होता था कि डेवलपमेंट जो एक्सपेंडिचर होता था उसको उससे निकाल कर दे निकाल कर उधर शिफ्ट करके खर्च जी।
हम्म। हम्म। स्लैश कर देते थे जी, to meet the budget deficit target जो फंड ने कहा हुआ होता था।
और वो भी budget deficit, unfortunately budget deficit target भी एक साल भी नहीं मीट किया, वो भी हमेशा दो तीन परसेंट इंक्रीज होता रहा। इस साल तो 5.8 परसेंट के करीब इन्होंने क्लोज किया है। आगे।
ख़वातीन हज़रात, we take a short break on these rather disturbing figures. Please stay with us.
रहने दो।
Election year होना था ना जी साल,
बिल्कुल जी, तो वो प्रोग्राम अब होती चली गई और उन लोगों के जो ट्रस्ट डेफिसिट की
इस साल कितना बजट किया हुआ है इन्होंने प्रोग्राम लोन्स में,
प्रोग्राम लोन्स बजट सपोर्ट के लिए होता है और इस साल के लिए 95 बिलियन रुपीस जो कि है वो रखे गए हैं बजट में।
और पिछले सालों में बताइए कितने आ रहे थे?
तीन सौ चौबीस बिलियन आए थे फिफ्टीन सिक्सटीन में, जबकि लास्ट ईयर ये कम होके एक सौ बारह बिलियन ख़त्म हो रहा था।
वो ख़त्म हो रहा था प्रोग्राम जी।
बिलियन पे ये आ गए और इस साल के लिए सिर्फ पचानवे बिलियन रखे हैं जी।
So they they are drying up in in
They are drying up, तो इसलिए ये कमर्शियल लोन्स पे जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा उस पर हेवीली।
ये कमर्शियल लोन्स पहले डार साहब से पहले कभी इन्होंने प्रोक्योर होता था पाकिस्तान का because I think this is extreme बहुत छोटे पीरियड के लिए होता है। ये तो ये भी नहीं बताते कि क्या रेट इनको मिला है।
ये डी के डेटा से हमने जितना ये कहीं भी नहीं मिला, लेकिन ये 2013-14 में फ़र्स्ट टाइम इन लोगों ने 322 मिलियन रुपए लिए, डॉलर लिए हैं और उसके बाद पिछले साल इन लोगों ने 2.05 बिलियन ये बजट किया था और 4.367 बिलियन ये वो बारो किए हैं, प्रोक्योर किए हैं।
डॉलर ले अब तो जी पिछले साल चार बिलियन है। और जैसे आपने पहले बताया एक बिलियन इस साल की है और वो अभी तक खा चुके हैं।
एक बिलियन इस साल जो भी अभी खा चुके हैं जी। तो अभी ये डी के जो ज़राए वो यही बता रहे हैं कि और इस किस्म के शॉर्ट टर्म्स जो है वो लोन एक रहे हैं और ये मज़ीद बढ़ता जाएगा।
और बहुत सारे जो हैं मिडल ईस्ट के बैंक्स आ रहे हैं, कमर्शियल बैंक्स सब उनके लोग आ रहे हैं।
बिल्कुल जी,
अगर हम किसी इधर होटल्स में जाएं तो ये नज़र आते हैं कि ये because for for them it's very profitable कि वो बहुत छोटे लेते हैं और बहुत ज़्यादा high rate of interest होता है।
बिल्कुल जी इसी तरह है जी, हाई रेट पे होता है।
सुहेल साहब आप बताइएगा कि जो रिफॉर्म एजेंडा था जो डार साहब के वक्त में था कि किसी ना किसी तरह आपने इंक्रीज़ करना है टैक्स रेवेन्यू टोटल कलेक्शन, और जो कंपोनेंट है उसकी तरफ बिल्कुल नहीं था कि इनडायरेक्ट टैक्स जो है नहीं हाथ मारना, क्योंकि वो जो है वो पुअर लोगों पे ज़्यादा उसकी इंसिडेंस होती है, ज़्यादा उनके ऊपर फील होती है बनिस्बत एक रईस आदमी के। तो ये बताइएगा कि उस पर कोई काम हो भी रहा है कि नहीं हो रहा, because there is a national taxation reform commission भी थी, बनाई गई थी, क्या बना उस सब का?
देखिए, टैक्स रिफॉर्म इम्प्लीमेंटेशन ज़रूर बना था और उसने अपनी बेतहाशा रिकमेंडेशंस भी दी, लेकिन उस उसमें से कुछ शॉर्ट टर्म इम्प्लीमेंट हुई, लेकिन जो बुनियादी, जैसे आपने कहा कि इनडायरेक्ट टैक्सेस का बर्डन ना बढ़े, उसके ऊपर जो है वो कोई काम नहीं हुआ, बल्कि उसका उल्टा ही नज़र आया हमें।
Because it's easy to collect, right?
जी जी बिल्कुल। और सारे का सारा फोकस इनडायरेक्ट टैक्सेस पे, विद विद होल्डिंग एजेंट्स पे जो है वो बर्डन डाल के हाँ।
और वो विथ होल्डिंग एजेंट्स कर लेते हैं।
और उनको मजबूर किया गया कि भी आप जो है ये विद होल्डिंग टैक्स कलेक्ट करें, वरना हम आपको उस पेनल्टी को भी रेवेन्यू कलेक्शन का हिस्सा दिखाया जा रहा है। तो इसलिए ये सारा फोकस जो है वो इस वक्त अभी भी इनडायरेक्ट टैक्सेस पे है। आपने कंपनियों पे सुपर टैक्स लगा दिया, बैंकिंग सेक्टर पे हर वो तरीक़ेकार अपनाया गया जिसमें आसानी से जो है वो टैक्स आ सके, ना कि आप नए टैक्स पेयर्स हैं उनको डिस्कवर करें या नई असेसमेंट्स करें या कोई बड़े मेजर केसेस करें और टैक्स बेस को वाइडन करें, जो बुनियादी मकसद एफबीआर का होना चाहिए था।
वाइडन वाइडन करें टैक्स नेट, और जो कि International Monetary Fund, World Bank, ये सब फोकस कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, उनका भी बुनियादी फोकस जो है वो ब्रॉडनिंग के ऊपर है।
हम्म
अभी हाल ही में जो है वो एक नया Directorate General of Broadening of Tax Base की लॉन्चिंग जो है एफबीआर में हुई है। तो हाँ जी, लॉन्चिंग बहुत अच्छी हुई है।
लॉन्च तो बहुत अच्छी करते हैं।
अब सिर्फ ये देखना है कि क्या आया ये वाकई जो है इनके पास सिस्टम्स और ऐसे वेरिफिकेशंस के आपके पास गाड़ी का data, international air travel, property transactions और बाकी आपके पास क्या ऐसा डेटा है कि जो अनरजिस्टर्ड लोग हैं उनको आप इसकी मदद से जो है वो टैक्स नेट में लेकर आए।
बट you आप डाउट करते हैं, आपका ख्याल है ऐसा नहीं है?
जी, उसमें उसमें जो है वो नोटिस तो से जो है वो देते हैं कि जी आपने नई गाड़ी खरीदी या आपने प्रॉपर्टी ट्रांजैक्शन की, लेकिन उसको जो है वो प्रॉपरली एफबीआर फॉलो अप नहीं करना पा रहा। अगर कोई जवाब दे दे
वो एफबीआर का कसूर है कि वो कोर्ट सिस्टम का कसूर है?
कोर्ट सिस्टम कोर्ट सिस्टम जी बिल्कुल, लेकिन बुनियादी कसूर एफबीआर का है, क्योंकि ये इनका इनको है कि जी किसी तरह रेवेन्यू ज़्यादा से ज़्यादा लें, उसमें चाहे नोटिस गलत जाए, उसमें चाहे गलत क्लॉजेस डाली जाएं, और इसी वजह से लिटिगेशन बढ़ के तकरीबन 200 अरब तक जो है वो टैक्स पेयर्स के साथ हो चुकी है।
स्टे ऑर्डर ले लेते हैं ना। ओह my God. जी अब्बासी साहब, आप बताइएगा कि क्या कोई आ, कोई चेंजेस आ पॉलिसी में with respect to expenditure criteria, कोई भी चेंजेस उस उस लिहाज से?
ये एक एक्सपेक्टेशन थी सबकी कि शायद डार साहब के मंजरनामे से थोड़ा सा साइड पे होने की वजह से शायद पॉलिसी चेंज आएगा, लेकिन ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा, बल्कि उसके भी उससे भी ज़्यादा एक्सपेंडिचर में जो अभी इन्होंने हमने फर्स्ट क्वार्टर में देखा है कि इनके करंट साइड पे भी और डेवलपमेंट साइड पे भी जो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट का एक रेशो होता है कि क्वार्टरली बेस पे रिलीज़ करते हैं, उससे बहुत ज़्यादा बड़ा रिलीज़ हो चुका है।
जी। And you think it could be politically motivated?
जी जी, इस वक्त अब एक एक अन
मतलब ये मेरे ख्याल में ऑपोजिशन पार्टीज ने तो यही यही लगाया। I will come back to this Abbasi साहब just after the break, please stay with us. Welcome back ladies and gentlemen. Break से पहले हमें बता रहे थे कोई बहुत ही तेज़ी से जो एक्सपेंडिचर राइज हो रहा है इस साल, डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर में भी, करंट एक्सपेंडिचर में भी, तो वो there seems to be some linkage with with you know political considerations. जी अब्बासी साहब।
जब हम गवर्नमेंट के बहुत सारे अफसरान से मिलते हैं, फाइनेंस मिनिस्ट्री हो या बाकी प्लानिंग कमीशन हो या कहीं पे भी, तो वो हमें ये बताते हैं कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा रिलीज़ किया जाए।
जी जी
और उसकी बुनियादी वजह जो है वो ये है कि एक मुल्क में गवर्नमेंट समझती है कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, शायद शायद कि इलेक्शन या ये अपना टेन्योर पूरा ना कर सकें या कोई ऐसी सूरत हाल हो जाए तो वो अपने जितने
Okay. Because मतलब बातें तो हो रही हैं कि एक फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया है पीएमएल नवाज में, बातें ये भी हो रही हैं कि you know some of the things that जो गवर्नमेंट कर रही है विद इश्यूज, तो वो पूरी पीएमएल नवाज को ऑन बोर्ड नहीं ले रही है।
जी, और ये चाह रहे हैं कि ये अपने जो इनके एम एन एज़ वगैरह हैं उनके ज़्यादा से ज़्यादा उनके हलकों में डेवलपमेंट बजट के हवाले से रिलीज़ कर सकें।
बट ये स्टैंडर्ड नॉर्मल नहीं है अब्बासी साहब, all former governments have done this too.
Ji ji, people party की गवर्नमेंट ने भी यही किया था, लेकिन ये इस सब में यही है।
मुशर्रफ भी तो यही
और इस दफ़ा क्योंकि ये हमें थोड़ा सा आंसर में ये अनरिज या ऐसा लगता है कि शायद इनकी तरफ से ये एक बड़े टॉल क्लेम थे कि जी हम ये इस हवाले से जब ये आए थे तो इन्होंने डिस्क्रिशनरी फ़ंड भी कम किए थे और इन्होंने कहा था जी प्राइम मिनिस्टर के नहीं उस अब जो लग रहा है कि अब वो उन अगर उससे बढ़ के नहीं कर रहे तो उतना ज़रूर कर रहे हैं कि वो उसी हिसाब से सारों को release कर सकें।
हम्म। Okay. All right. My final question to all three of you. Uh, I'll start with uh, Tahir Saab. क्या करना चाहिए?
मेरे ख्याल से गवर्नमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना चाहिए कि डूइंग अ बिज़नेस कम कर ले और एक्सपोर्ट्स को बढ़ाएं, तो यही एक रास्ता है, अदरवाइज़ तो
मगर एक और चीज़ एक्सपोर्ट्स में बढ़ाने की, don't you agree कि हम एक्सपोर्ट करते हैं अपना surplus? We should, we have to export things which the other countries need. हम शुगर सरप्लस हो गया जी तो भेजो, कॉटन सरप्लस बेचें। We have to we have to export what uh, what uh, those uh, our trading partners need.
बिल्कुल।
वो हमने अभी तक फोकस नहीं किया।
अभी तक फोकस नहीं किया। और यही इशू टेक्सटाइल सेक्टर के साथ भी है, जिस तरह टेक्सटाइल तकरीबन 60 परसेंट उसी सेक्टर से आते हैं, लेकिन पाकिस्तान सिर्फ नाइन प्रोडक्ट्स पे टेक्सटाइल पे काम करते हैं, जो कि बाकी दुनिया में तकरीबन 112 प्रोडक्ट्स पे लोग काम करते हैं, तो नहीं बढ़ पा रही इस वजह से।
Hmm. Which is the largest. Hmm. नहीं बढ़ पा रहा।
जी, ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस, नए टैक्स पेयर्स को लाना लाना बल्कि उनको साथ इज्जत भी देना, उनको ये नहीं कि अगर वो आ गया है तो उसको फिर इतने नोटिस और इतनी पेनल्टी लगा दें, रगड़ा देना, तो उनको जो है वो साथ इज्जत भी दी जाए।
रगड़ा देना जिसे कहते हैं। <laughs>
एक टैक्स पेयर कार्ड का भी कॉन्सेप्ट आया था, वो भी कहीं बीच में ख़त्म हो गया, तो वो वो जी जी एग्जैक्टली जी बहुत हुआ जी बिल्कुल।
वो नहीं दे रहे अब वो, because वो बड़ा फैनफेयर था कन्वेंशन सेंटर में मियां नवाज शरीफ साहब ने किया।
और तो इसलिए ये बड़ा ज़रूरी है कि वो साथ हो के भी मैं।
ओके अब्बासी साहब, Do you think there is any option but to go back on an IMF program as soon as elections are over?
देखें जी, <clears throat> जब तक ये तो Certain है कि ये इन्हें जाना पड़ेगा, ये तो
जी ऑलमोस्ट गिवन है,
फोरगॉन कंक्लूजन है कि इनको जाना पड़ेगा। लेकिन बेसिकली इनको जब तक ये रिफॉर्म्स नहीं करेंगे और फंडामेंटल मसाइल हैं उनको एड्रेस नहीं करेंगे तो उस वक्त तक बहुत मुश्किल है।
जब तब तक कुछ नहीं होगा। Thank you all three for being on the show today. ख़वातीन हज़रात, आपने सुना कि बहुत सारे रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, मगर लगता यही है कि वही पॉलिसीज़ जो हैं वो हो रही हैं। इतना ज़्यादा लोन ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, expensive external debt as well as domestic debt, कि उसका कोई बनिस्बत के जो भी नेक्स्ट गवर्नमेंट आएगी उसको फंड में जाना पड़ेगा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड प्रोग्राम में, बिकॉज उधर हमें एक्सेस होगी to money at cheaper rates, वरना इसी तरह हम करते रहेंगे तो बहुत एक्सपेंसिव होगा। और जैसे हमें सुहेल साहब ने बताया, there is also a need to reform the tax system. अभी हमने पावर सेक्टर की जो uh, जो डिफिशेंसीज हैं उसकी बात नहीं की, उस उधर भी रिफॉर्म्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और unless this government begins to undertake massive reforms and does it transparent deals are non transparent, LNG deal के बारे में भी यही कहा जाता है। तो जब तक ये ट्रांसपेरेंसी नहीं आएगी तो ये इश्यूज़ रहेंगे और ट्रांसपेरेंसी से ही आपकी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी आएगी, आपकी डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट को भी फ़रोग़ मिलेगा। इजाज़त दीजिए इसी के साथ, खुदा हाफिज़।